माइक नंबर दो में अगर कोई नौन मुसलिम भाई हूँ तो सवाल कर सकते हैं सलाम अलेकुम जाकिर भाई मेरा नाम तुशार शहा है मैं जैन गुजराती हूँ सर मैं सिविल इंजिनियर हूँ कॉमर्स ग्रैजियोट हूँ और एंबिए की डिगरी होल्ड करता हूँ और पूर्णा में एजे प्रमोटर बिल्डर काम करता हूँ सर मुझे आपके बारे में हमारे एक मुस्लिम फ्रेंट के थू मालूम पड़ा उन्होंने आपका एक सीडी मुझे दिया जो के वेज और नौन वेज के उपर आपका डिबेट था सर और वो आपने जैन लोगों के साथ किया था और मैंने देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा सर और मैं तब से का फैन हुआ तकरिबन पांच साल पहले उसके बाद मुझे आपसे ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी कैसी मिले यह मैं खोज रहा था तो मुझे क्यू टीवी की वेर मैं पता चला और मैं आपको क्यू टीवी पे देखना चलू कर दिया सर उसके बाद में तो हमारी गई पीस टीवी चालू हुआ सर पीस टीवी तो 24 घंटे चलना चालू हुआ और सर मैं यहां ब्रेक लेकर बोलना चाहूंगा कि जितने भी जैन प्रिंसिपल्स है यह जो भी रायट सर रितियोल जैन लोग फालो करते हैं यह बचपन से लेकर आज तक मैं समझने में फेल र रहा है सर अन दे कॉंटररी इसलाम के जितने भी प्रिंसिपल मुझे मालूम पड़े जो के आपके त्रू मालूम पड़े 99.99% एक्सेप्ट हो रहे है ओ भी लॉजिकली सर तो यहां दूसरी बात ऐसी हो रही है कि पीस टीवी के बारे में मैं थोड़ा आपकी पर्मिशन से बात करना चाहूंगा मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से कैना है टॉक सर सवाल थोड़ा मुक्तसर करें हाज मुक्तसर यह नहीं असल में क्या है बहुत सारे बाई खतार में खड़े हुए हैं बहने भी हैं सब को मौका दीजिए जाकिर साब को सुनने का इसलिए प्लीज आप पहले अपने टॉपिक के आजाईए आप क्या कहना चाहते हैं पता है मुझे मैं तीन दीन से नंबर लगा रहा हूं आज नंबर लगा है सर तीनों दिन का बदला वस्थल कर रहे हैं आप जी नहीं सर मुझे कुछ पीस टीवी के बारे में बात करना है मुझे बात करने का मुसल्मान लोकों तो बहुत फाइदा हुता नजर आ रहा है लेकिन उससे कही जायदा फाइदा इसलाम के बगर जो मजबे उनको हुता नजर आ रहा है सर उसका कारण मुझे जो द्यान में आ रहा है ये है कि इस टिवी तुई गज़ा में नाय logic किताबे है और आज जो नौन मुस्लिम लोग है उनमें एक हिम्मत आ रही है कि वो उनके सोक और धरम गुरू को सवाल पुछने की ताकत रख रहे है जो कुछ हम सुन रहे है यह सही है है क्या यह पुछने की हिम्मत आ रही है सर और यह इनमें बहुत बढ़ जाएंगी सर इसे रोकना प्रॉब्लेम यह आती है कि पूर्ण और में एक एरिया में सिव पूरी तरह से बंध हो चुका है ये मेरी complaint है सर हम जो एरिया में रहते है वहाँ Peace TV काफी महिनों से बंध है अभी चलाने वाले भाई जो है ये मुसल्मान है और उनके अंडर में जो एरिया आता है वो पूरा ही मुसलिम एरिया है सर अब उन्हें problem क्या है समझ में नहीं आ रही है channel चलाने में आस्ता channel चला रहे संसकार चला रहे fashion TV 24 गंटों चला रहे train 24 गंटों चला रहे ट्रेंट पीस TV नहीं चल रहा है सर हमने उन्हें काफी request की email बेजे notice बेजी फिर भी कोई उसमें बदलाव नहीं आ रहा है पीस TV चल नहीं रहा है तो मुझे आपसे एक request करनी है कि आप वो भाई से बात करे और उन्हें ये कहे कि पीस TV चलाने में आपकी problem क्या है क्योंकि कल एक भाई नहीं ये छोड़ी बात की लेकिन खुल के बात नहीं की आपने उन्हें कहा कि आप एक पाच्छे हजार की डिस्ट लगा दो पीस TV चल जाएगा सर पाच्छे हजार की डिस्ट चलाने वाले की ताकत पुना में 500 लोग रहेंगे 5000 लोग रहेंगे लेकिन पुना में बहुत गरीब लोग है जो कि यह अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और उनका हक है कि पीस TV देखे करके तो मेरी आप से एक रिक्वेस्ट है कि आप वो भाई साब का प्रॉब्लेम क्या है वो देखे और पीस TV चालू करने के लिए रिक्वेस्ट करे और अब मैं सीधे अपने सवाल पर आता हूँ सर जैसे मैंने कहा जैसे मैंने कहा कि जैन लोगों का एक भी प्रिंसिपल लॉजिकली मेरे समझ के बहार है और इस्लाम के जितने प्रिंसिपल मैंने सुने है 99% प्रिंसिपल मेरे लॉजिकली एकसेप्ट है सर जो एक principle में थोड़ी गड़बडाट है वो मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ sir अगर मेरे से कोई गलती हुई तो please संभाल लेना sir मुझे तो मेरा ये है कि we are every human being is born with free will and we are here to test for the life to come here after ये एक principle है sir मुझे accept है मुझे कोई इसमें ये नहीं है दूसरा principle है sir तकदीर का जहां मुझे थोड़ी गड़बड हो रही है तकदीर का principle जो मैं समझ रहा हूँ और जो मैंने सुना है वो ये है कि जो अल्ला ने लिखा है करके आप कर रहे हो ये जुमला गलत है आप जो करने वाले हो वो अल्ला को मालूम है करके अल्ला ने रिखा है I hope I am right sir तो sir अगर जब free will का जो principle है तो ये तो इसके साथ टैली हो रहा है sir जबके मैं देख रहा हूँ free will आप जो करने जा रहे हो यानि कि मुझे free will तो है करने में ये principle टैली हो रहा अब रहा principle test का अब जब अल्ला ने हमें यहां test के लिए भेजा है तो आप यहां कह रहे है कि आप जो करने जा रहे हो वो अल्ला को already पता है और उन्होंने लिख के रखा है तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि हम अखरत तक क्या करने वाले है यहांने सब लोग जो जो है क्या करने वाले है यह अल्ला को पता है यह end result अल्ला को पता है ऐसा मुझे लग रहा है बिल्कुल सही I'm glad sir जो मैं समझ रहा था सही समझ रहा था अब यहां बात यहां आ रही है कि sir अगर world cup cricket का result मुझे अगर final result मालूम है तो पूरा world cup मुझे देखने की जहुरत क्या है Very good बहुत अच्छा सवाल लगता है क्या बहुत peace tv देखते है माशाला आप भी देखता हूं sir आपने जिस तरीके से तकदीर को शौट में कहा Yes sir बहुत कम मुसलमान यह कह पाएंगे मुसलमान को भी यह प्राब्लम यह तकदीर क्या है मैच करने का के free will and तकदीर बहुत कम मुसलमान कह सकते और आपने इतने बड़े मजमे में कहा मैं आपको congregate करता हूं Thank you sir आपका आखरी सवाल था कि अगर अगर अल्ला को पता है Sir, I have not yet finished my question sir Please Sir, यह तो एक part था question का दूसरा part यह है कि अल्ला को जब अगर मैं तो बनिया हूं sir मुझे मालूम पड़ा है कि Islam accept करके मुझे स्वर्ग मिलेगा या नर्क मिलेगा कुछ नकुछ तो मिलना पका है अब यह सब खेल में अल्ला को क्या मिल रहा है यह मैं जानना चाहता हूं sir यह दूसरा सवाल है मेरा और तीसरा दूसरा सवाल का जवाब दोगा तीसरा मत पूछे शार्ट है शार्ट है नहीं तो लोग मुझे कहेंगे का मैं ना इंसा फिकर रहा हूं नहीं इसी connected है इसी से connected है और शुप out of curiosity पूछ रहा हूं आप देना चाहे दे सकते नहीं देना चाहे नहीं दे सकते सर हमारा फैसला कैसा होना वाला है यह तो मुझे पता चल गया कि do's or don'ts कुरान में लिखे है फॉलो करो आपका फैसला हो जाएगा लेकिन जो जानवर animals जो है elephants यह जो जो भी जानवर है इनका फैसला अल्ला कैसे करने वाले है यह मुझे जानने की curiosity है आप देना चाहे दे सकते तिनों जवाब देंगा आपने बिलकुल सही क्या तकदीर के बारे में आप पीछ टीवी देख रहे हैं आपके तीन सवाला से पहरा सवाल तक अल्लाह जब जानता है यह सब होने वाला है तो यह खिलवाड क्यूँ होता नै कड़ पुतलिया जब अल्लाह सब जानते है तो हम लोग क्यों यह रचारे ड्रामा डाइरेक क्यों नहीं मुझे जन्नत में लालता है डायरे क्यों ने दोज़क में डालता है? बहुत अच्छा सवाल सबसे पहले ये सवाल कि अगर अगर अल्ला सुभानावत ताला आपको बने अच्छा ये अदमी अच्छे काम करने वाला है इसको जन्नत में डाला ये अदमी बुरे काम करने वाला है दोजक में डाला और डायरेक अगर दुनिया में आने के बिला जन्नत में डालेंगा दोजक में डालेंगा जन्नत में वाला तो एतराद ने करेंगा दोजक में डालेंगा आप मुझे दोजक में क्यों डाल रहे मैंने क्या गुणा किया Allah Ta'ala Qur'an Explorer'強 ally Qorean में ये लिखा है आخرत के दिन में आप Allah से ये ने कहेंगे क्या वो लए नाइनसाफी कर रहे आपके जिसम आपके ख्राफ गवाय देंगे आपके आँख, आपके हाथ आपके हर जिसम के अंग-अंग आपके favor और खिलाफ में खवाई देंगे आपके आगे सब कुछ पश्ट रेंगा तो आप Allah से ये नहें कहेंगे कि आप मुझे दोजक में क्यों डाल रहे आप कहेंगे मुझे और एक मुखा दो Allah कहेंगा टेस्ट खतम हो गया अगर डायरिक्ट आपको दोजक में डालेंगे तो आप कहेंगे Allah ने प्तवन के दोज़ब अगर टीचर जानता है कि ये स्टुडेंट को first आने वाला ये स्टुडेंट फेल उने वाला है अगर डायरिक्ट मूलेगा no test आपको pass क्या आपको fail क्या पास करने वाला इतराज ने करेंगा फेल करने वाला बोलेगा अरे आपने फेल क्यों किया मुझे अरे आप तो भुद्धु है आपको लेकर फेल क्यों किया इसलिए टेस्ट लेता है अल्ला ताला जानता है लेकिन आप उस पे इतराज ने कहा आखरत में इसलिए टेस्ट ले बंदे ने उसको बढ़काएंगा इबलीज कहता है मेरे punishment को डिले करो give me respite अल्ला डिले कर लेता है अल्ला क्यों कर रहा है क्योंकि अल्ला के लिए इनसान सबसे बहतरी मखलुक है best creation बाकी creation don't have free will इनसान को free will है तो ये सबसे बहतरी creation है उनको खुशी हो रही कि बाकी जो लोग है आपका तीसरा सवाल भी इसमें आता है जो फरिश्टे उनको choice ने जो अल्ला कहता है मानना ही पड़ता है जानवर को free will नहीं है जो अल्ला तरह कहेंगा जानवर करेंगा free will नहीं है इसा creation है जिसके पास free will है इसलिए उसे खुशी होती है का मैं free will देने के बाद ये इनसान मेरी इबादत कर रहा है answer number two answer number three ये test जानवरों के लिए नहीं है जानवर के लिए test ने सिर्फ इनसान के लिए और जिन के लिए जानवर अगर किसने भी कोई गलत किया एक जानवर ने दूसरे जानवर को खिलाफ कुछ सिंग मारी तो आखरत के दिन पे उसका बदला लिया जाएंगा और उनको खत्म किया जाएंगा इननों स्वार्ग और नर्क में नहीं जाएंगे इनसान सबसे बहतरी मखलुक है सबसे अच्छा क्रियेशन है चिरिफ वो जन्नत दादोजख में जाएंगे और सवाल के पहले जो आपने पुछा था कि वो मुस्लिम आपरेटर पीच टीवी नहीं दिखा रहा है हम क्या करे आप बिल्कुल सही कह रहे कि मुसल्मान से ज़्यादा गैर मुसल्मान को फायदा हो रहा है इसलिए वो मुसल्मान टेलिविजन नहीं दिखा रहा है और मैं कहता हूँ ना कुछ लोग नाम के मुसल्मान रहते पैसे के रहते वो बाकी चैनल शायद उन्हें पैसा देता हम किसको पैसा देते ने हम ना पैसे ते किसी को खरीदते ना किसी को इसलाम फैलाते ना चैनल को पैसा देते God TV जो Christian चैनल है इंडिया में हर साल 28 क्रोर रुपीज है 28 क्रोर सिर्फ केबिल आपटरस को पैसा देती है 28 क्रोर 28 क्रोर वो बजट भी ने सिर्फ इंडिया में दिखाने के लिए हम पीश टीवी बोलते हमारा हमन का टीवी हम आपको एक रुप्या देंगे ने दिखाने का दिखाओ नहीं दिखाने का दिखाओ तो ये लोग पैसे के पुझा रहे है अब्दुल्ला ने अब्दुरुप्या है ये मुसल्मान हो ही ने सकता जो भी है मैं जानता ने को ने